Poco F three G T को इंडिया में Xiaomi के गेमिंग स्मार्टफोन को रीब्रांडेड करके इंडिया में लॉन्च किया जाएगा और उस गेमिंग फोन का नाम है। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस फ्रेश कमाल वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको Poco F three G T के कुछ स्पेसिफिकेशंस बताने वाला हूं, जो कि कंपनी की तरफ से कुछ लीक्स सामने आए हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब अपन बात कर लेते हैं फोन के कुछ मेन हाईलाइट्स की। फोन में मिलने वाला है चौंसठ मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेटअप। इसमें होने वाला है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। फोन में मिलने वाला है एक बहुत ही कमाल का OLED display. Poco F three G T को इंडिया में Redmi के K forty gaming addition को रीब्रांडेड करके लॉन्च किया जाएगा। अब अपन बात कर लेते हैं फोन की फुल स्पेसिफिकेशंस की कि इसमें स्पेसिफिकेशंस होने क्या क्या वाली हैं। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं डिस्प्ले की। जो इस फोन में डिस्प्ले होने वाली वो होने वाली सिक्स पॉइंट सेवन इंच की फुल एच डी प्लस display. अब अपन बात कर लेते हैं प्रोसेसर की। इस फोन में बहुत ही तगड़ा प्रोसेसर होने वाला है। इस फोन में जो प्रोसेसर होने वाला है वो होने वाला है मीडियाटेक का मीडियाटेक डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड। अब अपन बात कर लेते हैं कैमरा सेटअप की। तो इसमें जो फ्रंट कैमरा होने वाला है वो होने वाला है सिक्सटीन मेगापिक्सल का। इसमें ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप होने वाला है। जो प्राइमरी कैमरा होने वाला है वो सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, जो मैक्रो लेंस के लिए होगा वो टू मेगापिक्सल का और जो डेप्थ सेंसिंग के लिए होगा वो एट मेगापिक्सल का। इसमें सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage होने वाली है। इसमें five thousand sixty five M A H की बैटरी कैपेसिटी होने वाली है और जिसका ऑपरेटिंग सिस्टम होगा वो एंड्रॉयड इलेवन होने वाला है। इसका जो रेजोल्यूशन होने वाला है वो ten eighty into two four zero zero pixels होने वाला है। अब अपन बात कर लेते हैं फोन की कीमत की। इस फोन का जो बेस वेरिएंट होने वाला है six G B RAM one twenty eight G B storage, वो तेईस हजार रुपए से शुरू होने वाला है। जो Redmi का K addition है वो बीस हजार के ऊपर ही लॉन्च होता है, आपको पता ही होगा। तो ये Redmi के K forty के गेमिंग एडिशन को रीब्रांड करके लॉन्च किया गया है। तो इसकी कीमत होने वाली है तेईस हजार रुपए, जो कि बेस वेरिएंट की होगी। यहां से शुरुआत हो। तो फ्रेंड्स, बस आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें। हम ऐसी नई नई वीडियोस अपने चैनल पर लाते रहते हैं।